नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। गणित के पैडागोजी और प्लस कॉन्सेप्ट यानी सवालों पर आधारित वीडियो बहुत तेज़ी से ख़त्म करेंगे। ऐसे ही क्वेश्चंस बार बार रिपीट होते हैं, बस कॉन्सेप्ट नहीं बदलता है, क्वेश्चंस का तरीका थोड़ा सा बदल जाता है। देखिएगा कितने ज़्यादा रिपीट क्वेश्चन होते हैं, आप उठा के देखेंगे इन क्वेश्चंस को, वाकई में आप कहोगे कि बहुत सिंपल थे। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सभी बहनों का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। किसी भी राज्य से जुड़ी बहन, कोई भी भाई हमारा यहाँ पर देखिएगा, किसी भी कोने से, चाहे मध्य प्रदेश से हैं, छत्तीसगढ़ से हैं, मैप इसलिए दिखाता हूं कि मैप का भी थोड़ा ज्ञान हो जाए और आपका परिचय भी हो जाए, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा कि कोई भी बहन, कोई भी भाई जुड़ा हुआ है, सब्सक्राइब कर ले बेहतर स्टडी प्लान के लिए, चाहे बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कोई भी उत्तराखंड से जुड़ा हुआ है या फिर हरियाणा से जुड़ा हुआ है बंदा, ठीक है ना। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है निम्नलिखित में से ऐसा उत्तर आपको बताना है ऑप्शंस में कि मुक्त अंत वाला प्रश्न है। मुक्त अंत का मतलब होता है कि ऐसे क्वेश्चंस हमेशा आपके CTET परीक्षा में, यूपी टेट परीक्षा में या फिर अन्य टेट परीक्षा में आ जाते हैं। रीट में भी एक क्वेश्चन आता है, स्टेट में भी आता है। मुक्त अंत वाला प्रश्न का मतलब होता है कि एक ऐसा प्रश्न जिसके विकल्प दो से अधिक सही हो, यानी कुछ भी हो सकते हैं, एक से ज़्यादा विकल्प सही हो सकते हैं। यानी अगर हम question number option number first की बात करें कि दो बटे सात से सात ज़्यादा है, अगर हम बिल्कुल अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम कहेंगे कि एक ही होगा आंसर, या तो हाँ या तो ना, ठीक है ना। दूसरी चीज़, पच्चीस, इकहत्तर, उन्नीस, नौ, आठ, सत्रह, पचासी संख्याएं आरोही क्रम में लिखिएगा तो यहाँ पर आप भी लिख दोगे, लेकिन इससे आप दूसरी चीज़ अगर लिखोगे तो गलत हो जाएगी, यानी केवल एक चीज़ आप लिख सकते हो। कौन सा बड़ा है, या तो ये या तो ये, यानी ये तीनों ऑप्शन आपके गलत हो गए। हमने देखा कि 2.7 जो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, इससे बड़ी संख्याएं आप लिखो तो इससे बड़ी संख्या आप लिख सकते हो, तीन लिख सकते हो, चार लिख लिख सकते हो, सात, आठ या सौ लिख सकते हो, दो सौ लिख सकते हो, तीन सौ लिख सकते हो। हमें बड़ी लिखना है, हमें तो चाहे जौन सी चार लिख देनी है, ठीक है ना। यानी बहुत सारे आंसर होते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, फोर्थ आपका राइट हो जाएगा। ध्यान देना, कभी भी गलत मत करना। अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाए, ज्यामिति से क्वेश्चन आए, आकृति से क्वेश्चन आए, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एक आता है और हमेशा ऐसे ही पूछा जाता है। थोड़ा सा बदल देता है, कह देता है कोण, आकृति डाल देता है, कहीं कोण डाल देता है, कहीं किनारे डाल देता है, कहीं लंब डाल देता है, आंसर कभी नहीं बदलता। कक्षा दो के शिक्षार्थी यानी प्राथमिक स्तर की बात करिए, सरल आकृतियों उसके लंबों और किनारों से परिचय कराने के सबसे उत्तम उपकरण है। आप कोई शिक्षिका हैं या कोई शिक्षक बनेंगे तो भैया कैसे कराओगे, तो 100% आपको क्या आंसर लगाना है, जियो बोर्ड लगाना है। ध्यान देना, जियो बोर्ड की सहायता से बच्चों को ज्यामिति, आकृति एवं उनकी विशेषताओं का ज्ञान कराया जाता है। यहाँ पर विकल्प दो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आकृति से बताए, कोण से बताए या फिर आपका ज्यामिति रिलेटेड बताए, ऑप्शन नंबर आप टू ही लगाएंगे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, हम ऑप्स, हम अभी क्वेश्चंस के आंसर भी करेंगे जो क्वेश्चंस हमेशा आते हुए, ये क्वेश्चंस हमारे द्वारा बनाए नहीं गए हैं, केवल ये आयोग द्वारा बनाए गए क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका है कि निम्नलिखित कक्षा इतने इतने में पाठ्यपुस्तक में से एक सवाल है। यहाँ चार खंभे हैं जिनकी माप 105 सेंटीमीटर, 215 सेंटीमीटर, 150 सेंटीमीटर और 235 सेंटीमीटर है। सवाल लगाना नहीं है, बस आपको बताना है कि आंसर क्या होगा। यदि उन्हें समान लंबाई के टुकड़ों में काटना है तो प्रत्येक टुकड़े की अधिकतम लंबाई क्या होगी, यानी मैक्सिमम यहाँ पर आपको लेंथ पूछी है प्रत्येक पार्ट की। यह सवाल किसके लिए पूछा गया है? अब ऑप्शन दिया है कि एचसीएफ और एलसीएम यानी लघुत्तम और यहाँ पर जो है महत्तम समापवर्तक की जो है समस्याओं का अभ्यास देने के लिए, गुणक और गुणज के ज्ञान के लिए, एचसीएफ ज्ञात करने के लिए या फिर सीखी गई संकल्पना का प्रयोग करने के लिए। चार खंभे हैं जिनकी लंबाई दी गई है और बोला गया सबसे अधिक टुकड़े की लंबाई क्या होगी, तो ये कैसा क्वेश्चन है? तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर फोर्थ है, जो यहाँ पर क्या है, हाँ पूरा ऑप्शन आपको जो है दिखा देते हैं कि सीखी हुई संकल्पनाओं का प्रयोग करते हुए समस्या का समाधान कौशल बढ़ाने में हमें एक चीज़ ध्यान देनी है हमेशा, आप चाहे पर्यावरण करना, चाहे आप करना हिंदी, चाहे आप मैथ करना, चाहे आप कुछ भी करना, पैडागोजी आपको मिलेगी 90 परसेंट, ठीक है ना। 90 परसेंट का मतलब है आपको यहाँ पर डेढ़ सौ क्वेश्चंस की बात करते हैं तो ज़्यादातर आप जो है किसी पार्ट में 14 क्वेश्चन मिनिमम मिल जाते हैं, किसी पार्ट में आपको 17 क्वेश्चन मिल जाते हैं। ध्यान दीजिएगा 80 70 80 परसेंट मिल जाएगी। हमें वो आंसर लगाना है जो सबसे सकारात्मक आंसर है। पैडागोजी ही आपको बहुत तेज़ी से नंबर आपको गेन कराएगी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि राशिद कक्षा भी बहुत अच्छा क्वेश्चन देखिएगा, मनोविज्ञान के अंतर्गत क्वेश्चन मैथ में पूछ लिया इस बार। मैथ में क्या क्वेश्चन पूछ लिया, ध्यान देना कि पियाजे से संबंधित बताओ, मैथ में डाल दिया। पियाजे जानते हो आप, चार अवस्थाएं जानी जानी जाती हैं पियाजे की। पियाजे हमारे कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। इन्होंने चार अवस्थाएं दी थी। पहली अवस्था दी थी आपकी संवेदीगामक, जिसकी होती है जीरो से दो साल, और दूसरी दी थी आपकी पूर्व संक्रियात्मक जिससे दो से सात, और तीसरी थी मूर्त संक्रियात्मक जिसकी सात से ग्यारह, और चौथी थी अमूर्त संक्रियात्मक ग्यारह से ऊपर वाली एज, ठीक है। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास दिया था, कहा था कि बच्चा जो है अवस्था के अनुसार बढ़ता है। राशिद कक्षा बी में पढ़ता है, यानी इतने इतने की बात करी है, यानी कहीं ना कहीं हम प्रारंभिक की बात करते हैं, ठीक है ना, प्रारंभिक स्तर की बात करते हैं। वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, लेकिन त्रिभुज में तीन कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यह भी हम बता सकते हैं। उसके अमूर्त प्रमाण को समझने में उसे कठिनाई आती है। अमूर्त प्रमाण को ध्यान देना, इस वर्ड को आपने अगर पकड़ लिया तो क्वेश्चन हो गया। समझने में उसे कठिनाई आती है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार वह राशिद किस चरण पर है, यानी किस पर है? ऑप्शन एक दो तीन चार। याद रखिएगा उसे सब कुछ आता है, लेकिन वो 180 डिग्री के अमूर्त प्रमाण को समझने में उसे कठिनाई हो रही है, यानी वो अभी कहीं ना कहीं मूर्त संक्रियात्मक पर है। मूर्त संक्रियात्मक पर क्यों है, मैंने क्यों लगाया है? क्योंकि वो अमूर्त प्रमाण को समझने में सहायता नहीं है, यानी मूर्त को समझ जाएगा तो वो जाएगा किस पे, अमूर्त पे जाएगा। यानी इससे पहले हमें मूर्त का ज्ञान होना चाहिए, तो मूर्त का तो ज्ञान है यहाँ तक, लेकिन कर सकता है, लेकिन वो अमूर्त में जाने से पहले वो 180 डिग्री की बात कर रहा है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है, दिमाग में आपको रखना है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है हमारा, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर हम चलते हैं ऑप्शंस पर। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी एनसीएफ, एनसीएफ का मतलब है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, कब आया था? 2005 में आया था। कह रहा 2005 के अनुसार गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य बच्चे के गणितीकरण की क्षमताओं का विकास करना है, बिल्कुल सही बात है। स्कूली गणित का सीमित लक्ष्य है लाभप्रद क्षमताओं का विकास। यहाँ गणितीकरण बच्चे की डॉट डॉट क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत देता है। अब हम क्वेश्चन ऐसा हमें लगाना है जो सबसे सकारात्मक आंसर हो, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर के ऑप्शंस पढ़ते हैं यहाँ पर, बताएँ सर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिएगा अगर हम बात करते हैं, जी हाँ, अगर हम पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, पहले ऑप्शन की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा। देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपको अगर कोई भी विकल्प देखना है तो सबसे इंपॉर्टेंट ये बनता है कि हमारा अगर लगाना है विकल्प, हम संशय में ही ए लगाना है या बी लगाना है, तो हमें वो विकल्प लगाना है जो अगर आपको लगता है कि सकारात्मक भी है और विकल्प बड़ा भी है। ये हमारी ट्रिक कहती है, याद रखना, इससे नंबर आपको गेन करेंगे। अगर पाँच में अगर आप जो है ए और बी में कंफ्यूज हो जाते हैं और लगाना चाहते हैं तो याद रखिएगा पाँच में आपके चार नंबर हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे, ठीक है ना। कैसे अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने की, देखिएगा यहाँ पर स्कूली गणित का सीमित लक्ष्य लाभप्रद क्षमताओं का विकास यहाँ गणितीय बच्चे की, अब ध्यान देना यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। पूर्व अवधारणाओं को उनके तार्किक निष्कर्ष, क्या है, पूर्व धारणाओं को उनके तार्किक निष्कर्ष का अनुशीलन करने और अमूर्त प्रचलन करने के लिए गणितीय रूप से चिंतन और तर्क के बच्चे के संसाधनों का विकास करने की क्षमताओं का विकास करने की ओर संकेत देता है, ठीक है ना। दिमाग में याद रखना है कि यहाँ पर मूर्त हो चाहे अमूर्त हो, तर्क होना चाहिए, उनमें अभिव्यक्ति को उजागर करने की कैपेसिटी होना चाहिए, गणितीय रूप को किस तरीके से लेते हैं, चिंतन करने की शक्ति प्रबलता और तर्क करने की प्रबलता होनी चाहिए। कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट है। डेवलपमेंट की बात करी गई थी, कैपेसिटी के डेवलपमेंट की बात करी गई थी, ऑप्शन सकारात्मक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, एक अच्छी पुस्तक, एक अच्छी पुस्तक की बात करते हैं कि एक अच्छी पुस्तक कैसी होनी चाहिए। एक अच्छी पुस्तक की विशेषताएं क्या हैं? उनमें कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास हैं, स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता है, केवल हल किए गए अभ्यास ही शामिल किए गए हैं, उन्हें मोटी व भारी होना आवश्यक है। इनमें से सबसे अच्छी विशेषताएं बतानी है जो दो हो सकती हैं, ठीक है ना। निम्न में से सबसे बेस्ट कौन सी हो सकती हैं? याद रखिए मेरे भाई, क्या हो जाएगा आपका आंसर, आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बताएं। देखिएगा अगर हम बात करते हैं ए, उनमें कठोर अभ्यास देने के लिए बहुत सारे अभ्यास हैं। देखिएगा अभ्यास हैं, बिल्कुल है, कठोर अभ्यास अगर देना चाहते हो तो, छोटे अभ्यास देना चाहते हो तो बिल्कुल है, ठीक है ना। कहीं कहीं कठोर आपको अगर ज़रूरत पड़ती है तो आप उनको भी दे सकते हो, अगर आप साधारण देना चाहते हो तो बिल्कुल दे सकते हो, ठीक है ना। लेकिन होंगे कैसे, प्रश्नावली के आधार पर ही हम अभ्यास को हल करेंगे। स्थितियों के माध्यम से सभी संकल्पनाओं का परिचय दिया जा सकता है, यानी बी ऑप्शन। तो एक चीज़ तो ध्यान रखना है कि बी तो बहुत सकारात्मक है, ए से भी ज़्यादा सकारात्मक है, तो बी तो हंड्रेड परसेंट होगा। तो बी किस में है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, यानी आपका बी और डी और या तो ए और बी ये हो सकता है। तो याद यार याद रखो कि यहाँ पर डी विकल्प इसलिए नहीं होगा क्योंकि लिखा है उन्हें मोटी व भारी होना आवश्यक है। ये तो ऐसा कहा नहीं जाता है बच्चे के लिए मोटी और भारी होना, यानी कहीं ना कहीं बच्चे को स्ट्रेस पहुंचाएगा, इसलिए डी जब होगा नहीं तो डी हमारा ये कट गया। तो सबसे बेस्ट आंसर माँगता है हमारा पैडागोजी, तो इसलिए ए और बी हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन करने का तरीका दोस्तों आना चाहिए कि हम कैसे क्वेश्चंस को करें, कैसे हम क्वेश्चंस के ऑप्शंस को हटाएँ और फिर उनसे बेहतर आंसर निकालें, ठीक है ना। Option number two is right answer. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किस पर बल देती है? गणित चयनित शिक्षार्थियों को पढ़ाया जाए, गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है, शिक्षार्थियों की तार्किक योग्यता से पहले उनकी परीक्षा होनी चाहिए। बहुत गलत आंसर है, नकारात्मक है। निम्न उपलब्धिकर्ताओं के लिए गणित पाठ्यचर्या अलग होगी, यानी ये भी नकारात्मक है, यानी आपका तीन और चार तो बिल्कुल गया। अब एक और दो में सबसे पहले आंसर, सबसे बेस्ट आंसर क्या है? देखिएगा, अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि चयनित शिक्षार्थियों को हम कहीं ना कहीं अलगाव की बात कर रहे हैं, हमें चयनित नहीं करना, हमें सभी को पढ़ाना है, प्रत्येक बच्चे की हमें सफलता चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा राइट आंसर। अब हम थोड़े से क्वेश्चंस पर चलते हैं। देखिए, अगर हम क्वेश्चंस पर चलते हैं कि पाँच दस पैंतीस के सबसे छोटे और सबसे बड़े सार्वगुणनखंड का अंतर बताओ, सार्वगुणज का अंतर बताओ। देखो हमसे ये बात कह रहा है, क्या बात कह रहा है कि सबसे बड़े, सबसे छोटे का मतलब होता है कि एलसीएम और सबसे बड़े का मतलब होता है एचसीएफ। इन दोनों का एचसीएफ और एलसीएम निकालो, इन तीनों का। देखो पाँच दस पंद्रह, पाँच और दस और पंद्रह पैंतीस का अगर हम निकालेंगे तो यहाँ पर देखेंगे पाँच बार कटेगा, पाँच एकन पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच सते पैंतीस, यानी दो बार भी कटेगा, एक एक और सात आ जाएगा, फिर सात बार कटेगा, पाँच दूनी दस सत्ते सत्तर हो जाएगा। तो ये सत्तर जो हमारा निकलेगा वो हमारा क्या निकलेगा, सत्तर हमारा जो निकला है वो एलसीएम निकला है, ठीक है ना। अब हम देखते हैं कि सबसे छोटा जो आपका सबसे बड़ा जो एचसीएफ होता है वो कहीं ना कहीं ऐसी हो संख्या जो सभी से कोई कटे, यानी पाँच से अगर हम काटेंगे तीनों कटनी चाहिए एक बार में, पाँच एकन पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच सते पैंतीस। अब क्या तीन कट रही हैं? बिल्कुल नहीं कट रही हैं, ये दो से अलग बार कटेगी, ये सात से अलग बार कटेगी, इसलिए हमें वो संख्या लेनी है जो सभी से कटे, यानी आपका एलसीएम सत्तर निकला था, एचसीएफ आपका पाँच निकला है। हमसे पूछा है क्या, हमने कहा कि एलसीएम सत्तर है और बोला है एचसीएफ पाँच है, तो सर्व जो गुणज है यानी एलसीएम और सबसे बड़े जो है गुणनखंड का अंतर बताना है, तो सत्तर माइनस फाइव जो है हमारा हो जाएगा सिक्सटी फाइव, यानी फोर्थ ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि अंतर अगर यहीं पर अगर पूछ देता कि यहाँ पर योग क्या होगा तो हमारा उल्टा हो जाता, क्योंकि अब अगली परीक्षा में योग भी आ सकता है, तो सत्तर प्लस क्या हो जाता, पाँच हो जाता, सेवेंटी फाइव हो जाता, तब हमारा ए आंसर हो जाता। जब योग पूछता तो हमारा ए हो जाता, और जब भैया अंतर पूछे तो हमारा सिक्सटी फाइव यानी फोर ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, ठीक है।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगर टिकटॉक पर अभी फॉलो नहीं किया है, नई वीडियोस आने वाली हैं, गुरुजी छियानवे अट्ठाईस को ऐसा ही डालना है सेम टू सेम, ठीक है, कोई स्पेस नहीं। और बच्चे टेलीग्राम को यहाँ पर नहीं सर्च कर पा रहे हैं, याद रखिएगा आप जैसे व्हाट्सएप चलाते हो वैसे ही टेलीग्राम को डाउनलोड करना है, ठीक है ना। ऐसे Guruji W O R L D डालना है। यार स्पेलिंग कम कभी कभी आप क्या करते हो, डब्ल्यू ओ आर डी डाल देते हो, तो यार वर्ड वो नहीं है, ये वर्ड वाला है, ठीक है ना, W O R D Guruji डालना है, थोड़ा सा एक स्पेस देना है, वर्ड डाल देना है, अपना चैनल एकदम सर्च ऑप्शन में आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना है, ठीक है ना। बहुत ग्रेट वहाँ पर चीज़ें मिलने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि समय आप दो बजकर सत्रह मिनट हुआ है पीएम, यानी पीएम का मतलब है शाम के दो सत्रह पीएम है, तो अब से ठीक ग्यारह घंटे बाद, ग्यारह घंटे उनसठ मिनट के बाद समय क्या होगा। एक चीज़ दिमाग में रखो कि आप दो घंटे, दो बजा है, दो बजकर सत्रह मिनट हुआ है, दो से आप ग्यारह घंटे के बाद जाएंगे, ग्यारह घंटे के बाद जाएंगे तो आप देखेंगे कि दो घंटे, दो बजा अभी है, तो ग्यारह घंटे बाद अगर हम जाएंगे, ऐसे जोड़ोगे तीन चार पाँच छः सात, तो कहीं ना कहीं ग्यारह घंटे बाद जाओगे तो आपको मिलेगा एक, ठीक है ना, एक मिलेगा, और एक बजे बजा होगा वो रात का, सुबह का, ठीक है ना, यानी कहीं ना कहीं समय जो हमारा आएगा वो सुबह में आएगा। तो सुबह वाले ऑप्शन कितने हैं, ध्यान देना, पीएम कट गया, पीएम कट गया, हमारे पास ये है एक आंसर और एक आंसर ये बचा। हमें सुबह का समय मिलेगा क्योंकि हम 11 घंटे बाद जाएंगे। एक चीज़ लिखिए, 11 घंटे उनसठ मिनट, कहीं ना कहीं हम 12 घंटे को पार करेंगे तो हमें लगभग लगभग दो बजे ही आपको दो मिलेगा समय का समय, ठीक है ना, दो बजे ही मिलेगा सुबह का समय। लेकिन आपको याद रखना है कि हम जैसे ही उनसठ में यहाँ पर सत्रह जैसे ही हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो हमारा क्या आ जाएगा राइट आंसर 2.16, ठीक है ना, सत्रह मिनट सोलह मिनट आ जाएगा। Option number fourth is right answer हो जाएगा। जैसे भी आप करते हो, हमने लॉजिकली इसको समझाया है, लॉजिकली बहुत अच्छे से आंसर निकाल दिया है एकदम से। आप जोड़ें घटाएं कैसे भी करें, सवाल गलत नहीं होना चाहिए, सिंपल आता है। आगे पूछे तो आगे बढ़ा दो, जोड़ दो, और पीछे पूछे तो पीछे इसी में से घटा दो, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साढ़े तीन समकोण में डिग्रियों की संख्या, साढ़े तीन का एक समकोण में नब्बे होता है। अगर बो-, बोला है कि साढ़े तीन समकोण, यानी अगर हम तीन समकोण की बात करें तो तीन समकोण में पहले अगर हम देखें तो कितना आ जाएगा, तीन जीरो यानी तीन नेम सत्ताईस, यानी दो सौ सत्तर आ जाएगा, यानी तीन समकोण में सत्तर आ, दो सौ सत्तर आ गया। तो भैया साढ़े तीन पूछा था तो आपका आधा और बचा है, तो आधे में कितनी डिग्री होंगी, पैंतालीस होंगी। तो पैंतालीस को अगर हम और जोड़ देंगे तो पाँच सात चार ग्यारह और दो एक तीन, यानी तीन सौ पंद्रह जो है हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कुल मिला के आपको दिमाग में रखना है कि एक नब्बे होता है और तीन समकोण हमारा जानते हो कि आपका दो सौ सत्तर हो जाएगा। साढ़े तीन पूछा था तो एक बटे दो इंटू नब्बे हो जाएगा, क्योंकि हमसे यहाँ पर पैंतालीस और एक बार जोड़ना पड़ेगा तो हमारा तीन सौ पंद्रह आ जाएगा, जो आंसर नंबर फर्स्ट में दिया गया है। अगर यहीं पर पूछ लेता कि दो समकोण में कितना होता है तो दो समकोण में दो गुणे नब्बे बराबर दो जीरो दो नौ एम अठारह एक सौ अस्सी हो जाता। अगर यही पूछ, पूछता कि ढाई में कितना होता तो एक सौ अस्सी तो हमारा था ही दो में, और ढाई के लिए हमें आधा और निकालना पड़ता तो नब्बे यानी पैंतालीस हमें जो है और जोड़ना पड़ता तो हमारा पाँच और आठ चार बारह और एक और दो दो सौ पच्चीस हो जाता। यही अगर हमें साढ़े चार में होता तो आप नीचे कमेंट करो कितना हो जाएगा, ठीक है ना।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ग्यारह इकाई हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। बस क्वेश्चन का तरीका थोड़ा चेंज कर देगा, कहीं ढाई कर देगा, कहीं कहीं साढ़े चार कर देगा। ग्यारह इकाई, ग्यारह दहाई, ग्यारह सैकड़े बराबर हैं। याद रखिएगा ग्यारह सैकड़े, ग्यारह दहाई, देखो ग्यारह सैकड़े का मतलब है, यहाँ की बात करते हैं, सबसे बड़ा लेते हैं, ग्यारह सैकड़े का मतलब है ग्यारह सौ, ठीक है, ग्यारह सौ। ग्यारह दहाई का मतलब है एक सौ दस, ठीक है, ग्यारह दहाई का मतलब है एक जीरो लगा दो, सैकड़े का मतलब है दो जीरो लगा दो, और ग्यारह इकाई का मतलब है कुछ भी मत लगाओ, इनको जोड़ दो। बोले कि इनका योग क्या है, एक दो दो, बारह सौ इक्कीस है आंसर, बिल्कुल है, सिंपल सी बात है, जोड़ना है, कुछ नहीं करना है। दो हज़ार तेरह में ये क्वेश्चंस, चार क्वेश्चंस आए हुए, लगातार क्वेश्चंस आए हुए हैं और ऐसे ही पैटर्न पर हमेशा आते हुए, चाहे पेपर पिछला देख लीजिएगा। बताओ ऐसा कोई चिंदी सा क्वेश्चन कोई बच्चा कर पाएगा? ये क्वेश्चन आपसे क्यों करवाए जाते हैं? ये क्वेश्चन आपसे इसलिए करवाए जाते हैं मेरे भाई, क्योंकि यही पैटर्न आपको प्राथमिक शिक्षा या फिर ऊपर वाले शिक्षा में पढ़ा के उच्च लेवल पर जाना है, ठीक है ना। बच्चों को आप डायरेक्ट अंकगणित बीजगणित नहीं पढ़ाएंगे। एक नल एक काम करने को बीस घंटे लगते हैं, दो आदमी लगाते हैं, ऐसे सवाल नहीं पढ़ाए जाते हैं, ठीक है ना। इनको अगर जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, पैंतीस सैंतीस आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या आ जाएगा, पैंतीस सैंतीस आ जाएगा। जल्दी से कमेंट करो कि कितना आंसर आएगा, बताओ। बिल्कुल सर सही है, नॉर्मल सी बात है कि नौ आठ और नौ की बात करते हैं, सात अगर आ जाएगा, दो एक तीन की बात करते हैं, तीन आ जाएगा, पाँच की बात करते हैं और तीन को हम ऐसे ही डायरेक्ट लिख देंगे, ठीक है ना। अब हम पैडागोजी पर चलते हैं, थोड़ा सा एक और हम मान ज्ञात कर रहे हैं। दो हज़ार तेरह में ये क्वेश्चन पूछा गया है और बार बार यही क्वेश्चन रिपीट किया जाता है ऐसे ही, लेकिन डिजिट चेंज कर दिया जाता है। कहीं दो, एक ही मान में दो बार आपका स्थानीय मान पूछता है, कहीं दो बार में दो आपके अंकीय मान। देखिएगा स्थानीय मान पूछे तो आपको वहीं पर तीन का अगर पूछा है तो तीन, तीन के बाद कितने जीरो है तो तीन तो लिख लो, और तीन के बाद कितने अंक हैं तो उतने ही जीरो लगा दो। दो अंक है तो दो हमने जीरो लगा दी, यानी स्थानीय मान तीन सौ हो गया। अंकित मान में अंतर, और जब भी तीन का अंकित मान पूछे तो तीन का अंकित मान वही होता है, तीन का आपका प्लेस वैल्यू वही होता है, ठीक है ना, वो आपका क्या होता है, फेस वैल्यू। देखिएगा तीन का अंतर पूछा था हमें, स्थानीय मान और अंकित मान का अंतर पूछा था, टू नाइन सेवन हो जाएगा। सिंपल सा आंसर है, कुछ भी दिमाग में ज़्यादा नहीं लगाना है। क्या नहीं लगाना है, सिंपल सा आंसर आपको दे देना है, ठीक है। चलूँ आगे, बताओ सर, चलूँ आगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने है पैडागोजी का। कह रहा है कि प्रायः विद्यार्थी दशमलव संख्याओं की तुलना में त्रुटि करते हैं। उदाहरण के लिए 0.50 0.5 से बड़ा है, इस त्रुटि का सर्वाधिक संभावित कारण हो सकता है। क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, बताएं सर क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया आंसर है और जल्दी से इस क्वेश्चन को लगाइएगा। देखिएगा अगर हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो आपका राइट आंसर क्या होगा बताएं। बहुत बढ़िया, देखिएगा अगर हम बात करें यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम बात करें तो आंसर नंबर क्या हो जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। क्रमिक दशमलव में शून्य की सार्थकता से संबंधित यहाँ पर भ्रांतिपूर्ण संकल्पना है। क्या है? भ्रांतिपूर्ण संकल्पना है जो आपको ध्यान देनी है, ठीक है ना। क्या ध्यान देनी है? क्योंकि दशमलव की संख्याओं में त्रुटि का संभावित कारण क्रमिक दशमलव में शून्य की सार्थकता से संबंधित भ्रांतिपूर्ण संकल्पना इसलिए है क्योंकि शून्य में ये जो पीछे शून्य है इन्हीं में आप बच्चा 500 में प्रॉब्लम होता है, कहीं 0.5 में, लेकिन आपको ध्यान देना है इनकी वैल्यूज़ में कोई डिफरेंस नहीं होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, एक शिक्षक शिक्षार्थियों को दैनिक जीवन में गणित का अनुप्रयोग विषय के साथ गणितीय जनरल पत्रिका तैयार करने के लिए बढ़ावा देता है। बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छी विधि है, लेकिन आपको इंपॉर्टेंट क्या है ये बताना है, ये गतिविधि कैसी है। गणितीय संकल्पनाओं और उनके अनुप्रयोगों में संबंधित जो है संबंध बैठाने और ज्ञान के ज्ञान तथा विचारों को साझा करने में शिक्षार्थियों की सहायता करना, शिक्षार्थियों की गणित संकल्पनाओं की परीक्षा करना, अपने ज्ञान और समझ को कौशल को साझा करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना या फिर गणित की समझ में शिक्षार्थियों की सहायता करना। याद रखिएगा मेरे भाई, क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, जी हाँ फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि सबसे बड़ा आंसर आपको देखना है। आपको लगता होगा कि यहाँ पर एक और तीन बड़ा है, बिल्कुल अगर हम बात करते हैं सबसे फर्स्ट आंसर बहुत बड़ा है, लेकिन हमें यह भी चेक करना है सकारात्मक आंसर लग रहा है, क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पर अगर हम एक गणितीय जनरल पत्रिका को बच्चों से तैयार करवा रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनके विचारों को साझा करेंगे, वो अपने अभिव्यक्ति को, अपने तर्क शक्ति का उसमें प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। दिमाग में ये रखना है कहीं ना कहीं उनके चिंतन और कौशल को बढ़ावा दिया जा सकता है, डेवलप किया जा सकता है। कौन से कौशल को? तर्क एवं चिंतन कौशल को, ठीक है ना, दिमाग में आपको रखना है। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज का देखेंगे यहाँ पर। देखिएगा अगर हम बात करते हैं बेन हीले के ज्यामिति विचार के स्तर के अनुसार पांच स्तर हैं। आपसे पूछा जा सकता है एक लाइन में क्वेश्चन कि वेन हीले ने कितने स्तर दिए, तो आपके पांच ऑप्शन होगा, चार तीन दो, तो आप क्या लगाएंगे पांच। या क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा बेन हीले का स्तर नहीं है, तो आपको जब पांचों याद होंगे तब तक आप जो है कर सकते हो। कौन से स्तर थे? चाक्षुषीकरण, विश्लेषण, अनौपचारिक निगमन और औपचारिक निगमन, और इसके बाद है आपका रिगर यानी दृढ़ता। कक्षा तीन के एक बच्चे को छांटने के लिए कुछ बहुभुज दिए गए, वह भुजाओं की संख्याओं के आधार पर बहुभुज को वर्गीकृत करता है। यह बच्चा बेन हीले की ज्यामिति विचार के स्तर पर है। यहाँ पर उसने कुछ जो है अलग तरीके के छांटे हैं बहुभुज, और ये कौन सा इनका स्तर है ये आपको बताना है। औपचारिक हो जाएगा, चा चाक्षुषीकरण हो जाएगा, विश्लेषण हो जाएगा या फिर अनौपचारिक हो जाएगा, बताएं।
देखिएगा, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें, क्या सर इस क्वेश्चन की बात करें तो कौन सा आंसर राइट हो जाएगा ये आपको बताना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं आपके, ठीक है ना। अगर थोड़ा सा लेवल कठिन हो जाता है तो बात बाकी सिंपल भी क्वेश्चन रहते हैं, पंद्रह से बीस क्वेश्चन सिंपल भी होते हैं, पंद्रह से अठारह क्वेश्चन। देखिए अगर हम बात करते हैं यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन की, तो अगर हम देखें लास्ट ही होगा मुझे लगता है, हम्म देखिएगा तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। बच्चा बेन हीले के ज्यामिति विचार के चाक्षुषीकरण स्तर पर है क्योंकि वहाँ भुजाओं की संख्या के आधार पर वर्गीकरण कर रहा है। वो भुजाओं की संख्या के आधार पर, इसमें क्या होता है, भुजाओं की संख्या के आधार पर वर्गीकरण होता है। आप देख रहे हो भुजाओं के आधार पर यहाँ पर वर्गीकरण किया है, ठीक है ना, दिमाग में आपको रखना है। ऐसे यहाँ पर किया है उसने, ठीक है, दिमाग में ये रखना है, इसको अलग करके रखा है। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आपके लिए? यहाँ पर बेहतर स्टडी प्लान के लिए यहाँ पर चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। एक बार प्लेलिस्ट देखिए तब सब्सक्राइब करिए। बेहतर केवल शिक्षक भर्ती की बात होती है, अन्यथा कोई भी बात नहीं होती है। इसलिए हर बहन हर भाई हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अपने माता पिता को जय हिंद वंदे मातरम कहिएगा। टिकटॉक पर ज़रूर फॉलो करें और यहाँ पर टेलीग्राम से जुड़ जाएं। गुरुजी वर्ल्ड आपको लिखना है इंस्टा पे या फिर धीरज द्विवेदी लिख देना है। अपना लोगो विशेष ध्यान रखना है, ठीक है ना, लोगो को विशेष ध्यान रखना है कि ये अपना लोगो है, चाहे टेलीग्राम में जाएं चाहे टिकटॉक पर जाएं तभी ज्वाइन करें, ठीक है, चाहे आप एफबी पर आएँ, ठीक है, दिमाग में रखना है कि लोगो आपका इंपॉर्टेंट होना चाहिए। जय हिंद। थोड़ा सा वीडियो को आप लाइक नहीं करते हो तो लाइक करके ही जाइएगा, आपसे निवेदन है मेरा।